सो गाइज अभी आप जितने भी बच्चे हो सब बोर्ड एग्जाम दे के आए और आपने ENGEENEERING में एडमिशन लिया और कुछ ही दिनों के अंदर, अंदर आपके ENGEENEERING के कॉलेजेस स्टार्ट हो जाएंगे। बट गाइस अब बोर्ड एग्जाम के कंपैरिजन में यहाँ बहुत सारी चीजें चेंज होने जा रही है, एग्जाम पैटर्न चेंज होने जा रहा है और कैसे क्या होगा वो चीजें इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूँ। तो प्लीज इस वीडियो को जितना हो लोगों तक शेयर कर देना और इस वीडियो का टारगेट लाइक मैं फाइव हंड्रेड रखता हूँ, मुझे लगता है आप जरूर पूरा कर दोगे। अगर ये आपने पूरा किया तो नेक्स्ट जो वीडियो मैं इसके अंदर बोलने वाला हूँ वो जरूर आपके लिए लाऊंगा। तो बात करते गाइस कि अभी तक आपको पता था कि बोर्ड एग्जाम जब आप दे के आए थे तो तब तक आपको पता था कि बोर्ड एग्जाम में हंड्रेड में से आपको थर्टी फाइव मार्क्स मिला तो भाई पप्पू पास हो गया, पप्पू पास हो गया। बट गाइस ENGEENEERING में जब आए हो ना तो पप्पू को हंड्रेड में से फोर्टी मार्क्स चाहिए तो पप्पू पास होगा। बोलो यार सर ये तो टेंशन दे दिया। तो भाई जो है वो बताना पड़ेगा। ENGEENEERING में फोर्टी परसेंट क्राइटेरिया होता है पास होने का, ये अपने बोर्ड एग्जाम का था। अब गाइस कुछ और चीजें, सबसे पहले सभी यूनिवर्सिटीज को कवर करता हूं, देन पुणे, देन लास्ट में दोनों को मिला के चीजें बताता हूं कि इसमें ज्यादा बेटर है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज की बात करूं तो वहां ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के दो यूटी होंगे, यूटी होंगे और लास्ट में एटी मार्क्स का फाइनल एग्जाम होगा। ओके, एग्जाम होने वाला है जो फाइनल सेमेस्टर होता है। तो अब बोलोगे सर एटी ट्वेंटी ट्वेंटी, देखो यहाँ हर एग्जाम के मार्क्स ऐड किए जाते हैं। अभी तक क्या होता था, सही बताना, कमेंट करके मुझे बताना कि हाँ सर बिल्कुल आपने सही बोला। देखो जो जो सही होता है अगर आप बोल पाते हो तो आपके अंदर वो गट्स है सही और गलत को पहचानने का। तो आपने देखो बोर्ड एग्जाम के पहले स्कूल के कॉलेज के अंदर जो जितने भी यूनिट टेस्ट होंगे या फाइनल एग्जाम जो भी कुछ हुए होंगे उनमें इतना अच्छा आपने स्कोर नहीं किया होगा, आपने ध्यान भी नहीं दिया होगा, बट फिर भी इंटरनल मार्क्स आपको अच्छा खासा मिला, जितने आपने लिखे नहीं थे उसके कंपैरिजन में अच्छा मिला था। बट ENGEENEERING में आके ये चीजें बिल्कुल चेंज हो जाएगी। कैसे, देखो यहाँ जो आपका यूनिट टेस्ट है, आप जैसे अभी जाओगे ना विद इन वन के अंदर, वन मंथ के अंदर पहला यूनिट टेस्ट होगा और उसके वन मंथ के अंदर अगला यूनिट टेस्ट होने वाला, अगला यूनिट टेस्ट उसके वन मंथ के अंदर होगा। और इस दोनों के अंदर दोनों फोर्टी में से मान लो टोटल मिला के ट्वेंटी ट्वेंटी मिला के आपने टोटल फोर्टी में से थर्टी मार्क्स निकाला। अब इस थर्टी को कन्वर्ट, थर्टी का हाफ किया जाता है, हाफ मतलब कितना होगा फिफ्टीन, कितना होगा फिफ्टीन। तो भाई इनका एवरेज निकाला जाता है, इन दोनों का एवरेज, उस एवरेज को ट्वेंटी मार्क्स में कन्वर्ट किया जाता है और ट्वेंटी में से आपको कितना मिलेगा फिफ्टीन। जैसे मैंने बताया कि फोर्टी में से आपको थर्टी मिला तो थर्टी को कन्वर्ट किया जाता है उसके हाफ में, मतलब फिफ्टीन, फिफ्टीन मार्क्स मिला। यहां आपने एटी मार्क्स का एग्जाम दिया है, एटी में से मान लो आपको सेवेंटी मार्क्स मिले, कितने सेवेंटी प्लस फिफ्टीन, ये आपका हो गया एटी फाइव मार्क्स। इस तरह से आपका यहाँ मार्क्स ऐड किया जाता है। तो कहने का मतलब अभी बाकी चीजें भी है, यहाँ मुझे आपको ये बताना है, कहने का मतलब ये है कि यूनिट टेस्ट भी बहुत मैटर करता है। जितने आपको यूनिट टेस्ट में जितने मार्क्स मिलेंगे उतने ही मार्क्स फाइनल एग्जाम में ऐड होगा, उससे ज्यादा कुछ होने वाला नहीं है। इसीलिए भाई पढ़ना स्टार्ट कर दो। आप सभी को पता है कि PRADEEP GIRI ACADEMY ये जो चैनल है, इस चैनल के ऊपर ए टू जेड सब यूनिवर्सिटी के बच्चों को हमने वीडियो बना के रखे। ये चैनल को सब्सक्राइब करो फ्री ऑफ कॉस्ट। बस यही है कि मैं यहाँ कुछ ले नहीं रहा हूँ, फ्री में सभी चीजें दे रहा हूँ, तो उसकी वैल्यू करो और पढ़ना स्टार्ट करो। चैनल को मुझे लगता है हर जितना बच्चा देख रहा है एक ईमानदारी के साथ, क्योंकि मैंने भी वही चीजें आपके सामने पेश की है, ईमानदारी के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके मेरे अंदर मोटिवेशन एंड जोश लाने का ट्राई करो, तो फटाफट सब्सक्राइब कर दो। अब बात करते हैं गाइस, आपने यहाँ मुंबई यूनिवर्सिटी का देख लिया, अदर यूनिवर्सिटीज मुंबई और अदर यूनिवर्सिटीज का देख लिया कि ऐसा है। और लास्ट में मैं ये भी बताने वाला हूँ दोनों का एग्जाम पैटर्न कैसा होता है, एग्जाम पैटर्न अलग होता है। तो सबसे पहले यहां देख लो, पुणे में इनसेम और एंड सेम ऐसे दो तरह का होता है। सबसे पहले इनसेम थर्टी मार्क्स का होता है और एंड सेम सेवेंटी मार्क्स का होता है। यहां कोई पासिंग क्राइटेरिया नहीं होता, बट गाइस इसमें स्कोर करने से एंड सेम में हेल्प हो जाता है, क्योंकि आप सभी को पता है कि पास होने के लिए हंड्रेड में से फोर्टी मार्क्स चाहिए। अगर मान लो यहां आपने जीरो मार्क्स ला दिया, तो यहां अगर आपने फोर्टी मार्क्स नहीं निकाला ना, सेवेंटी में से फोर्टी मार्क्स, तो भाई पप्पू फेल, पप्पू फेल। यहां कोई पासिंग नहीं, पर यहां आपको एटलीस्ट कुल मिला के हंड्रेड में से फोर्टी मार्क्स तो चाहिए ना, हंड्रेड में से फोर्टी मार्क्स मिलेगा तो ही आप पास होगे। तो यहां पासिंग क्राइटेरियन की इतना कंपलसरी चाहिए। बट यहां एक चीज और है कि यहां कंपलसरी, यहां सेवन, अगर मान लो यहाँ बहुत कुछ ऐसे बच्चे होंगे बोलेंगे सर तब तो यहाँ ना मैं डायरेक्ट थर्टी में से ना सर ट्वेंटी एट मार्क्स निकाल दूंगा, थर्टी में से ट्वेंटी एट मार्क्स निकाल दूंगा सर, मेरा तो बिल्कुल टेंशन नहीं है। नहीं भाई, अब यहाँ कितने भी मार्क्स निकाल दो, यहाँ कंपलसरी होता है कि पास होने के लिए सेवेंटी में से ट्वेंटी एट मार्क्स निकालना ही रहता है, ट्वेंटी एट मार्क्स निकालना ही रहता है। सेवेंटी में से ट्वेंटी एट मार्क्स आपने निकाला, पासिंग होने के लिए आपको और कितने मार्क्स चाहिए, ट्वेल्व मार्क्स। तो अगर हो सकता है आपने इनसे में ट्वेल्व मार्क्स निकाले होंगे तो ये ऐड हो जाएगा eight two ten two one three four, Pappu pass. यहां कोई पासिंग नहीं है, बट यहां जितना ज्यादा मार्क्स निकालोगे इतना सपोर्ट मिलेगा यहाँ, ओके। पर जितना ज्यादा मतलब एटलीस्ट यहाँ ट्वेंटी एट मार्क्स चाहिए तो यहाँ बारह मार्क्स तो आपको चाहिए। पर गाइस बोलोगे सर तब तो बारह ही मार्क्स निकालूंगा सर इधर, अरे भाई बारह मार्क्स निकालेगा तो तेरा पॉइंटर तो कम हो जाएगा ना, क्योंकि दोनों को ऐड करके आपको मार्क्स मिलने वाला है। भले आप पास हो जाएगा पर पॉइंटर कम हो जाएगा, तो ये सोच के मत करो, ये हाँ स्कोर करो कि ज्यादा स्कोर करो। अगर पासिंग क्राइटेरिया है तो कोई टेंशन नहीं, पासिंग क्राइटेरिया है नहीं है तो इसका मतलब ये सोच के इसको नॉर्मल सोच के एग्जाम मत दो, दोनों को ऐड करके आपका मार्क्स होगा, समझ में आ रहा है? दोनों को ऐड करके आपको फाइनल एग्जाम में मार्क्स, मतलब फाइनल जो रिजल्ट बनेगा दोनों को ऐड करके बनेगा। बट अगर यहाँ, यहाँ आप कुछ मार्क्स ला देते हो तो यहाँ भी हेल्प मिलेगा, नहीं तो सेवेंटी में अगर जीरो जो मार्क्स लाएगा ना यहाँ, तो सेवेंटी में से फोर्टी मार्क्स लाना पड़ेगा, ये भी एक टेंशन है, समझ में आना। पर यहाँ पासिंग क्राइटेरिया है, सेवेंटी में से ट्वेंटी एट मार्क्स लाओगे तो ही ये मार्क्स ऐड किए जाएंगे। ये है पुणे का। अब गाइस दोनों में अगर अदर यूनिवर्सिटीज और पुणे में क्या फर्क है मैं आपको बताना चाहूंगा कि यहां देखो, अगर जित, आ, बच्चे ने ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स का एक, आ, कुछ, आ, मतलब मान, मान लो टोटल चार मॉड्यूल है जैसे एग्जांपल, तो यहाँ दो मॉड्यूल आया, यहाँ दो मॉड्यूल आया, ओके, बट दो दो मॉड्यूल आया, बट फाइनल एग्जाम में ये चारों के चारों मॉड्यूल फिर से बच्चे को, बच्चों को एग्जाम देना है, पूरे के पूरे मॉड्यूल का एग्जाम फिर से देना है। बट यहाँ गाइस वो चीज नहीं है। यहाँ कैसा है, बच्चों को अगर दो इनसे में दो मॉड्यूल आ चुका है, कुल मिला के मान लो यहाँ पांच मॉड्यूल है, तो दो मॉड्यूल आ चुका है, एंड से में बस तीन ही मॉड्यूल आएगा।
ये चीजें यहाँ थोड़ी अच्छी है, तो बच्चों को थोड़ा हेल्प मिल जाता है, यार कम मॉड्यूल है इसमें अच्छे खासे स्कोर कर लेता है और एंड सेम में भी तीन ही मॉड्यूल रहता है और अच्छा खासा स्कोर निकाल लेते हैं। तो भाई ये ऐसे अलग अलग चीजें, तो ये चीजों को आपको समझना है। यहाँ पासिंग क्राइटेरिया, एग्जाम के पैटर्न, हर एग्जाम बहुत मैटर करता है, हर एग्जाम बहुत मैटर करता है। तो हर एग्जाम पे बहुत ज्यादा फोकस करो, नहीं तो इंटरनल केटी भी लगता है। तो प्लीज जो मैंने समझाया मेरे ख्याल से वो चीजें आपको समझ में आ गई होगी। इसको जितना हो सके लोगों तक शेयर करो, लोगों तक बताओ, लोगों को समझाओ कि चीजें समझ में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।